नमस्कर दोस्तों, फूर्ट डिवाइन में आप सभी का स्वागत हैं आसा करते हूं आप सब अच्छे होंगे फ्रेंट्स, आज मैं आप लोग के साथ वाइट सॉस पास्ता की रेसिपी स्यार करूंगी तो चलिए जल्दी से रेसिपी सुरू करते हैं अच्छा लगे तो दोस्तों में सेयर कीजेगा और वीडियो के नीचे लाइक कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलेगा यहाँ पर हमने एक काप पास्ता ले लिया है और हमें चाहिए थोड़ा सा गाजर जिसे हमने थोड़ा बड़े साइज में काट लिया है आदा सिमला मिर्च उसे भी हमने थोड़ा बड़े साइज में काटा है और लिंगे हम आदा प्याज प्याज को भी हम थोड़ा स्लाइस बड़ा रखेंगे तो रेसी भी सुरू करते हैं कराई में हम ले लिंगे धाई काप पानी पानी जैसी हमारा हलका गरम हो हम इसमें पास्ता डाल देंगे पास्ता डालने के बाद हमें 7-8 मिनिट मीडियम फ्लीम में बॉयल करना है पास्ता को पानी को पहले हम गरम करेंगे पानी हमारा अच्छे से गरम हो चुका है डाल देंगे पास्ता गैस कपले मीडियम करेंगे और साथ से आठ मिनिट हम इसे बॉयल करेंगे डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा नमक आठ मिनिट हो गया है पास्ता को बॉयल करते हुए और यह अच्छे से सॉप्ट हो चुका है तो इसे हम एक टोक्री में छान लेंगे एक पैन ले लेंगे अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मज ओलिव ओईल मैं ओलिव ओईल से बना रही हूँ आप चाहे तो कोई भी ओईल ले सकते हैं तेल को हम पहले गरम कर लेंगे तेल जब हमारा गरम हो जाए हम इसमें डाल देंगे प्याज गाजर और सिम्ला मिर्च बस दो मिनिट हाई फ्लेम में इसे फ्राई कर लेंगे बहुत ज्यादा इसे सॉप्ट नहीं करना है थोड़ा सा हमें क्रंच रखना है तो दो मिनिट हाई फ्लेम में डालेंगे हम विल्कुल थोड़ासा ओरिगानों और 1 फट चम्मस हम डालेंगे चीली प्ले क्स थोड़ासा लेंगे हम इसमें बलेक पेपर, पावडर विल्कुल थोड़ासा डालेंगे और चुटकी भर नमग अच्छे से सब चीज़ों को मिक्स करके इससे हम साइड में रख देंगे बस दो मिनिट हमने इसे हाई फ्लेम में बुनाई और आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत जादा चेंज भी नहीं हुआ है और सबजिया बहुत जादा स कृट भी नहीं हुआ है तो इसे हम साइड में रख देते हैं अब हम बनाएंगे वाइट सॉफ तो उसके लिए हम इसमें ले लेंगे देड़ चम्मज बटर साथी हम यहापे टालेंगे देड़ चम्मज मैदा एक चम्मज और आदा चम्मज अच्छे से हमें इसे मिक्स करते हुए भूंडा है बस कुछी सेकेंड और चाहिए हमें एक कप दूद यानि धाय सो एमिल बस मैदा की जो कच्छा स्मेल है उसे हटाने तक हमें इसे भूंडना है अब हम यहापे टाल देंगे दूद थोड़ा टालके हम पहले इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ने तो इसमें लम्स पर जाएगा तो लगातर इस तरीके से आपको चलाते भी रहना है स्पैचुला से थोड़ा सा इस तरीके से दबाते हुए तो हमने पूरा दूद इसमें डाल दिया है इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा औरी गैनों थोड़ा सा चिली फ्लेक्स पहले भी हमने डाला था बिल्कुल थोड़ा सा हम डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा साती हम डालेंगे थोड़ा सा औरी गैनों नमक डालेंगे बिल्कुल चुटकी भर और थोड़ा सा ब्लैक पेपर पावडर बस एक मिनिट हम सॉस को पकाएंगे एक मिनिट हो गया है सॉस हमारा बन गया है इसमें हम यह डाल देंगे जो हमने वेजिटेवल्स प्राई करके रखेते अच्छे से मिलाएंगे और साथ ही हम यहाँ पे पास्ता एड़ कर देंगे बस अच्छे से मिक्स करके गैस कपलें हम बन कर देंगे पास्ता डालने के बाद हम इसे ज्यादा नहीं पकाएंगे बस अच्छे से मिला लेंगे उसके बाद हम गयास कपलें बन कर देंगे तो पास्ता हमारा बन की रेडि है हम इसे सर्व कर लेंगे अ आप चाहे कि यहां पे चीज भी एड कर सकती है ले लेकिन मैं अगर जादा डालना चाहे तो आप इस पे थोड़ा सा एड कर सकती है तो गैस का फ्लेम बंद कर दिया है, सर्फ कर लेंगे हम लीजिए फिल, हमारे चीजी वाइट सॉस पास्ता बनके तैयार है उपर से डालेंगे थोड़ा साथ चीज, ग्रेट करके तो इस रेसिपी को आप जरूर ट्राइ करें, उम्मीद है आप सभी को पसंद आएंगे आज की रेसिपी पसंद आए तो दोस्तों में सेयर कीजिएगा और रेसिपी कहता लगा नीचे कॉमेंट बोक्स में जरूर बताइएगा तो नए रेसिपी के साथ हम फीर से मिलेंगे, सब तक के लिए नमस्कार